जन आक्रोश संस्था के माध्यम से आज छोटी पुलिया के निर्माण कार्य और संबंधित विषयों के संदर्भ में कुछ तथ्यों पर प्रकाश डाला गया और जिला प्रशासन को डिमोलिशन कार्य आरंभ कराने हेतु धन्यवाद भी दिया गया। सौ साल से भी पुराने छोटे पुल के डिमोलिशन कार्य जल्द समाप्त कर नए पुल का निर्माण कार्य होना आवश्यक है। इसके लिए लगने वाली प्रशासनिक व तांत्रिक मान्यता व अन्य संबंधित सभी कार्य जितना जल्दी हो पूर्ण होने चाहिए, जिससे डिमोलिशन के बाद निर्माण कार्य तुरंत प्रारंभ हो सके, उसमें कोई विलंब न आए। दूसरा, निर्माण प्रक्रिया उच्च दर्जे की होने के लिए लगने वाला सीमेंट, लोहा, अन्य प्रोडक्ट्स और वर्कमैनशिप सभी ऊंचे दर्जे का होना चाहिए। तीसरा, छोटे पुल के बंद होने से बड़े पुलिया और अंडरग्राउंड पर ट्रैफिक का लोड बढ़ गया है, जिसके लिए रेलवे के माध्यम से पैदल पुल को खोलने से पैदल आने जाने वालों को काफी आसानी होगी और बड़े पुल अंडरग्राउंड के ट्रैफिक लोड को कम किया जा सकेगा। चौथा, अंडरग्राउंड की हालत को देखते हुए बारिश के पूर्व उसकी ड्रेनेज व्यवस्था व रोड का लेवल बढ़ाने की जो भी संभव व्यवस्था हो सके वो करने से बढ़े हुए ट्रैफिक लोड को संभालने में आसानी होगी और जनमानस को लाभ भी होगा। पांचवा, बड़े पुलिया इस्तेमाल करने की वजह से पूरे निर्माण कार्य के दौरान कितने पेट्रोल डीजल की खपत होगी और लोगों की आर्थिक स्थिति पर दबाव पड़ेगा, साथ ही कितना अधिक कार्बन डाइऑक्साइड व अन्य जहरीली गैस पर्यावरण में उत्सर्जित की जाएगी, इस पर भी सोचने की आवश्यकता है और निर्माण कार्य जल्द से जल्द समाप्त करने की आवश्यकता है। छठा, पुलिया के नीचे रहने वाले लोगों के लिए रहने की वैकल्पिक व्यवस्था पुनर्वसन किए जाने की भी मांग सामने आई है, जिससे यह कार्य अधिक गति से संपन्न हो सके। इस विचार विमर्श में जन आक्रोश संस्था के पदाधिकारी सुरेश पिपलेवार, सिविल इंजीनियर व स्ट्रक्चरल कंसल्टेंट महेंद्र लिल्हारे, सामाजिक कार्यकर्ता और पत्रकार शिखा सुरेश पिपलेवार, उप कार्यकारी अभियंता सामाजिक कार्यकर्ता जन आक्रोश गोंदिया जिला हेड बोनी बरबटे, रोहिणी ठाकरे, मानवाधिकार संगठन व जन आक्रोश सदस्य सिंधु सुरेश पिपलेवार, सशक्त नारी जिला हेड और जन आक्रोश संस्था सदस्य और अन्य उपस्थित थे। गोंदिया से INBCN NEWS के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।